2020 में इस सीजन का पहला पार्ट आया था और इस पार्ट ने दर्शकों बीच में घुसपैठ तो कर ली थी दिलो दिमाग में। वजह यह थी कि पापा जी और rinku paji, पापा जी का बेवड़ा और आपराधिक अंदाज दर्शकों को बहुत पसंद आया था और वहीं पर rinku paji की ब्रूटलिटी, अपने पापा को प्रोटेक्ट करने की अंधी चाह ने दर्शकों को क्रेजी कर दिया था। और 2022 में इसी सीजन का पार्ट टू आया। हालांकि स्टोरी में धार कम हुई, लेकिन एक्टर्स जो इसके थे वो जानते सीरीज के, और यही वजह है कि तीसरा पार्ट भी मेकर्स को लाना पड़ा 2024 में। अच्छा, वहीं पर इस सीरीज का दूसरे सीजन में वाइंड अप कर दिया था, कहानी का द एंड कर दिया था। दर्शकों का डिमांड पापा जी और rinku paji देखने की चाह जो ललक बढ़ती गई, उसको देख के मेकर्स ने इसका तीसरा पार्ट भी ला दिया है। अब ये सोचो कहानी खत्म हो गई थी, आगे कहानी क्या जोड़ा है। नहीं, अगर मेकर चाह ले तो मरे आदमी को भी जिंदा कर दे अपनी फिल्मों में, तो फिर कहानियां पुनः इनके लिए कौन सी बड़ी बात है। तो दोस्तों नमस्कार और स्वागत है एक बार और मेरे चैनल पे filmi raid पे। रिव्यू करेंगे सीरीज अनदेखी का। सोनी लिव की अनदेखी क्राइम और फ्लैगशिप सीरीज है जिसका कारवां 2020 से शुरू हुआ था और 2024 तक कायम है। और उसका श्रेय जाता है दो करैक्टर्स को, rinku paji और पापा जी, और ये दोनों इस सीरीज के जान है। पापा जी जो शराब के नशे में अपराध का गंध फैलाते हैं और उस गंध को समेटने के लिए जद्दोजहद में लग जाता है उसका बेटा rinku paji. और यही सबसे इंटरेस्टिंग चीज है इस सीरीज का। हालांकि तीसरे सीजन की शुरुआत rinku paji से होती है, जहां पर वो अपना बदला लेने के लिए समर्थ को ढूंढता है जो दूसरे सीजन में गायब हो चुका होता है, उसको मिल नहीं पाता, लेकिन तीसरे सीजन में उसका तलाश जारी है। और इसी दौरान एक क्लिप वायरल होती है जिस क्लिप के ऊपर इस पूरी सीरीज की कहानी टिकी हुई है। वो क्लिप ये थी जहां पापा जी उस डांसर को गोली मारते हैं। अगर आपने सीरीज देखी होगी सीजन वन सीजन टू तक, इस अपराध को छुपाने के लिए कई अपराध rinku paji और पापा जी करते जाते हैं अनगिनत, लेकिन इनका पाप इनके सामने फिर खड़ा हो जाता है। अब आगे दोनों क्या करेंगे? और ऑब्वियस बात है, जब क्लिप वायरल होगी तो इसका जो क्लिप है हाथ लगेगी उस डीसीपी घोष के, जिसका मकसद अटवाल फैमिली को बर्बाद करना। अब उसको तो ब्रह्मास्त्र मिल गया है, अब उसके सामने चैलेंज ये है कि रिंकू के नेक्सस के बीच में उसके पापा को कैसे अरेस्ट कर पाता है और कैसे अटवाल फैमिली को बर्बाद कर पाता है, क्योंकि जब तक रिंकू जिंदा है तब तक ये मुमकिन तो नहीं है। और रिंकू इस अपराध की दुनिया का ऐसा खिलाड़ी होता है कि हारी हुई बाजी ऐन मौके पे जीत में तब्दील कर देता है। मतलब दोनों हाथ से अपराध तो करता है लेकिन दिमाग भी उसी तेजी से चलता है। अच्छा, वहीं पर एक तरफ वरुण घोष जो कोयल को अपने हाथों से मारे जाने के गम में, मतलब अपने आप से डिसअपॉइंट होकर दुनियादारी से विमुख हो चुका है, शराब में डूब चुका होता है, लेकिन क्लिप मिलते ही वो दोबारा से एक्टिव हो जाता है और उसके बाद वही चूहे बिल्ली वाला गेम चालू हो जाता है, जो देख के आपको इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट बढ़ता जाएगा। एक तरफ rinku paji के गर्म मिजाज, वहीं पर दूसरी तरफ इस इंस्पेक्टर डीसीपी का नरम और कूल मिजाज, और इस दौरान एक ऐसा करेक्टर उभर के आना इस सीरीज की जान है, वो आता है पापा जी के पास्ट से। अब उसका और पापा जी का पास्ट का क्या कनेक्शन है, ये एक नया पार्ट मेकर ने सीरीज में जोड़ा है, जिसका मकसद इस सीरीज को आगे बढ़ाना होता है। और यहाँ पर सीरीज का जो फोकस पापा जी होते हैं, अचानक पूरी जो सेंटर पॉइंट है rinku paji बन जाता है कि rinku paji असल में कौन है, कहाँ से आया है और पापा जी का लगता क्या है। और मेकर ने ये टर्निंग पॉइंट जानबूझ के डाला इसलिए है कि rinku paji सीरीज का जान है, जो सीजन वन में एक खूंखार विलन तो दिखाया है, साथ में इसके प्रति सिंपैथी भी दिखा के इसको हीरो अल्टीमेट बना दिया। और इसकी वजह यह है कि ऑडियंस रिंकू बेशक विलन हो, लेकिन कहीं ना कहीं इसको पसंद करने लगती है। और इस सीरीज में तीन चीजें उभर के आएंगी, rinku paji को अपने बाप को प्रोटेक्ट करना, डीसीपी को अटवाल फैमिली को बर्बाद करना, और एक मिस्टीरियस कैरेक्टर, उसका क्या ताल्लुकात है वो आपको देखना पड़ेगा इस सीरीज में। आठ एपिसोड का सोनी लिव पे अवेलेबल है, जाके देख लो। बात करें इसकी स्क्रीन प्ले और डायरेक्शन का, स्क्रीन प्ले और डायरेक्शन दोनों एक दूसरे के पूरक है। वजह यह है कि कहानी और डायरेक्शन जो प्लान डायरेक्टर ने बना रखा है उसके हिसाब से स्क्रीन प्ले एक के बाद एक सेट करता जाता है। जो कहानियां इसमें दिखाई है उसको सीक्वेंस वाइज, उसके लिए चैलेंज यही था डायरेक्टर्स के लिए कि कैसे कहानी को आगे बढ़ाऊं। और इसका ही दूसरा पहलू है डायरेक्शन, जहां पर अटवाल फैमिली का मनाली के बर्फ में बढ़ते अपराध और बढ़ते साम्राज्य, उसका एक तरफ डाउनफॉल दूसरे सीजन तक और फिर से तीसरे सीजन में उसका राइज अप दिखाना, और इन दोनों को कोई चीज कनेक्ट करती है तो वो होता है अपराध, जो बिल्कुल भी कम नहीं होता। और डायरेक्टर साहब ने अपराध के धागों से कहानियों को बहुत अच्छी तरह से बुना जरूर है। बात करें एक्टिंग की, हर्ष छाया जो बने हैं पापा जी, उन्होंने पापा जी के कैरेक्टर में वो दहशत मेंटेन कर रखी है सीजन वन से सीजन थ्री तक। हालांकि इसको देख के आप बोर बिल्कुल नहीं होते, वजह यह है कि ये सबसे इंटरेस्टिंग कैरेक्टर होता है सीरीज का। भाई पापा जी अगर अपराध नहीं करेंगे तो rinku paji समेटेगा क्या? एक तरफ पापा जी का अपराध का फैलाना और दूसरी तरफ rinku paji का अपराध को समेटना, ये कोर पॉइंट है सीरीज का। और पापा जी अपने इस रवैये से पूरी सीरीज में चमकते जरूर हैं। और हर्ष का ये ग्रे शेड कैरेक्टर देखने के बाद एक बात तो सोचने पे मजबूर कर देती है कि विलन में ये बंदा अब तक था कहां। बहुत सारी फिल्में web series आई और गई, लेकिन इस बंदे का जो ग्रे कैरेक्टर में इन्होंने एक्टिंग की छाप छोड़ी है, इस हिसाब से इनको प्रोजेक्ट बहुत ज्यादा मिलना चाहिए। और बात करें Surya sharma का, rinku paji का, पहली बात, पहला सवाल तो ये है कि ये बंदा अब तक था कहाँ। जो इस्तेमाल इस डायरेक्टर ने इस बंदे का किया है, मुझे लगता कि कोई और डायरेक्टर इस बंदे का इस हिसाब से इस्तेमाल करता। वो पारखी नजर चाहिए पहचानने के लिए कि इस कैरेक्टर में सूटेबल बंदा है कौन, और उसको उसको अज्यूम कर लेना। ये डायरेक्टर की, मैं तो कहता हूँ ये तारीफ डायरेक्टर की सिर्फ होनी चाहिए। Surya शर्मा एज rinku paji, ये बंदा इस सीरीज का ब्रह्मास्त्र है जो लग गया है डायरेक्टर के हाथ में। अग्रेशन और ब्रुटैलिटी का दूसरा नाम rinku paji, और जो एक्टिंग इसने करके यहाँ पर दिखाई है, डर की सिरहन सर से लेके पांव तक फैलने में कोई कसर नहीं छोड़ी है। rinku paji के रोल में Surya sharma ने पूरी सीरीज पे डोमिनेट किया है और यही वजह है इस बार इनका भावनात्मक पक्ष भी देखने को मिलेगा, क्योंकि विलन से कब हीरो में शिफ्ट हो गया ये हमें भी पता नहीं चला। और ये बात डायरेक्टर को मालूम थी कि ऑडियंस इस कैरेक्टर को बहुत पसंद करने वाली है, और हुआ भी ऐसा ही। कुल मिला के Surya sharma, Surya sharma बिल्कुल लगा ही नहीं, लगा तो सिर्फ rinku paji. और यही अचीवमेंट होनी चाहिए किसी भी एक्टर के लिए कि वो उसका असली नाम भूल के उस कैरेक्टर के नाम से उसको आइडेंटिफाई करे। और इसके अलावा दिव्येंदु भट्टाचार्य, उनका कूल नरम मिजाज, उसने एक अलग ही छाप छोड़ी है। जब जब सीन आता है तो हल्की स्माइल रहती है। ये बंदा कितना ही सीरियस सिनेरियो चल रहा होता है, लेकिन वहां पर इनके बोले गए संवाद डायलॉग हल्के से चेहरे पे स्माइल तो छोड़ ही देते हैं। और इस रोल में दिव्येंदु भट्टाचार्य बहुत ही सहज दिखाई दिए। वजह यह है कि बंदा एनएसडी से है, ऐसे एक्टिंग करना उनके बाएं हाथ का खेल है। और इसके अलावा जितने भी एक्टर हैं सबने अपना बहुत ही बेस्ट दिया है, बढ़िया दिया है। अगर आपने पिछली दो सीजन आपने देखी होगी तो ये तीसरे सीजन में आपको पसंद आएगी। वजह ये होगी rinku paji और पापा जी और चूहे बिल्ली का खेल जो आपको पसंद आएगा। मैं इस सीरीज को रेट करूंगा seven out of ten star. मिलते हैं किसी अगले रिव्यू में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।